प्रेंड्स मैं अरुना ए बी सी आर्स पर फिर से आपका स्वागत करती हूँ आज हमें चॉकलेट टाको जबनाएंगे चॉकलेट टाको जबनाने के लिए हमें धर्मा कॉल चाहिएगा इस तरह एक राउन काटोडी लेंगे श्राप कोर्नर की काटोडी लेंगे हम यह आप ध यूज़ करना चाहें वैसा पेपर उसकर सकते हैं सिंपल रॉफ पेपर इस तरहे की मोती की स्ट्रिंग्स माला मैंने यूज़ किए इसके अंदर वण साइड डरेप मैं चॉकलेट यूज़ किया हुआ है राउंड कॉई शेप में चॉकलेट वो यूज़ किया है इसके भी तक मैंने सरड थर्मा कॉल काड कर विध्य करना बता यूज करें कि पाल इसमें बहुत summarize कि इवह क्यारा है फिनिशिंग के लिए हमें कटर का यूज से तरह से हमें कटवरी के यूज़ करने हैं कुछ नहीं करना सिंपल इस तरह से प्रेस करें प्रेस कर के यह देखे हैं इस तरह से आए कटाझ आगे में 것으로 देखler देखिए कटोरी से निकलने के बाद में इस तरह सकान फिनिश रहेगा थोड़ा सा क्लीन कर लिजे बस बहुत फिनिशिंग इसमें जरूत नहीं है अब इसे हम सेंटर पर से हाफ कटिंग करनेगे इसे कोई माब नहीं है या पंदाजी से बना सकते हो बिलकुल आप साइस मारकिंग बतारहिएं उसके कवरिंग के लिए इस तरह से हम इसे रख लेगे और पैन से हम पहले तरह किन इस तरह कि लिए बढ़ा ही लेंगे हम चित्ता घर olhos एक श्तरा से बड़ी कटिंग करेंगे ये बिलकुल अंदाजा है इस तरह रखके हम एक बड़ा सा ओवल इस तर इस तरह से हम दूसरे साट की शेप लेंगे यह हमें ओवल शेप चीए तकरीबन इतनी बड़ी अब यह आप छोटी बड़ी कटिंग कर सकते हो हम रफली से फोल्ड कर देते इस तरह से एक हमें अंदाजा तो आई गया है यह साइस का यह मार्किंग दिखी रही है आप देख रहे होगे तो आप इसको जॉइन करके आप इस तरह के स्क्वेर बना लीजे और इससे सिंपल है इस तरह से कटिंग कर दीजे बहुत बड़ा अगर लग रहा है तब थोड़ा सा और कट कर दीजे यह साइस बिलकुल अपने अंदाजे से अपने तरीके से लेना है यह देखिए इस तरह का हमें ओवल मिल रहा है मुझे तोड़ा ज्यादा लंबा लग रहा है थूड़ा सा स्कॉर शेप देदेंगे इस तरीके से यह हमें शेप आ गई यह शेप में आपको बता दूँ इस तरीके से हम यह देखिए टाको शेप लाएंगे अब हमें क्या करना है सबसे पहले हम यह पेपर लेंगे रफ पेपर ही लेंगे कोई भी इसे छोटा सा हम इस तरह से फोल्ड करके कटिंग कर लेंगे कि इस तरह का हम C में किस लिए कर रहे हैं थर्माकॉल पर हमारा कॉखन काम नहीं करता है अभकर में पूरा रेप करें ताकि हम पूरा चिपकाने का कम ग्लु Ó G э किios से कर सकें हैं ऑब इस तरह देखने में यह एिस तरह से बहुत सिंपल यह बंबिश्याम काम पूखंज नदेए कुछ फिनिशिंग नहीं देखनी इसके अंदर कुछ भी नहीं ये पूरा ढ़क जाएगा बस खाली हमें चिपकाने के उसपे लेना है इस तरह से इस तरह से हमें से पूरा रैप करके छोड़ दिए अभी हमने जो यह कटिंग बनाई थी यह कटिंग हम अपने पेपर पर कट कर लेंगे देखिए हमारी कटिंग रेडी है यह कटिंग मैंने फॉम शीट पर की है यह आपकी चोईस से आप किसी पर भी कर सकते हो अब इसे हम इस तरह से सेंटर में रखके एक अंदाजा ले लेंगे कि दोनों तरफ से एक साड़ दिख रहा है तिक है अब हम इस पर एक साइड पे से इस तरह से रख लेंगे लुगन की हेल्प से हम यह पेपर चिपका देंगे इस तरीके से नीचे से यह आप ध्यान रखेगे कि आपका इस तरह की शेप दिखें पीछे की आगी की अलग अलग शेप ना दिखेंगे इस पकने के बाद में हम अगें ग्लुगन लेंगे अच्छे से लबाकर इसे प्रेस कर देंगे तो मिट्स उखने का वेट करेंगे इसी तरह हम दूसरे साइ प्रेक को भी कवर कर देंगे पुरा इस तरह समने से कवर कर दिया है टाकोस की शेप ले लिए इसकी अब हम पीचों मोती की माला ली थी वह हम इस पर लगाएंगे शुरुवात करते है इस तरह से ग्लूअन लिके पूरे में हम मला लगाजाएंगे इस तरह के मोती के लाईनी रेड़ी भी मिलती है अगर आप को यह ना मिले तो आप चारो तरफ में सिंगल सिंगल मोती लगा सकते हैं स्टोन लगा सकते हैं यह आपके पतली लेस joking हो लग माला लगाई है, पूरे कहूं कवर कर देंगे, ग्लू गरम होती है, थोड़ा साब ध्यान रखके कीजिएगा, हाथ पे लगने जाए, मैं तकरीमन अपने हर वीडियो में आपको यह बताती हूं, इस तरह से पूरा कवर कर देंगे, करेंगे, पूरा करेंगे, अपने पूरा करेंगे, पूरा करेंगे, यह जाने हर देए, इस तरह से पूरी हमने पॉंडरी देदी, अब हम इस पर चॉकलेट अरेंच करेंगे इस तरह से हम ग्लूगन लगा लेंगे हलकी हम कॉर्णर पर लगा देंगे चॉकलेट को इस तरह से प्लेस करेंगे हलेों को कभी चॉकलेट को नुकसान नहीं होगा कई मेरे मेरे व्यूएर्स ने मुझे से पूछा कि इस तरह से लगाने से चॉकलेट वेस्ट हो जाती है तो आप इस oc되는 नहीं होगे अप इसे कोम से compound अब कभी भी इसे उस कर सकते हैं खोलके इसे टॉफी कह लीजिए, चॉकलेट कह लीजिए, जो कह लीजिए, यह आपकी चॉइस है, आप इसकी जिकाँ और कुछ लगाना चाहरे हैं, वो लगा दीजिए, इस तरह से हम देखिए, अरेंज करते जाएंगे, इतनी भी एक टाकोज में आप फिट कर सकें, उतनी आप चॉकलेट इस पर लगा सकते हैं, और मुस्ट साथ से आठ चॉकलेट यहाँ पर अरेंज हो जाएगे आपकी, यह साइस पर है, जो मैंने साइस बनाया है, उस पर आठ चॉकलेट अरेंज हो रही है, अगर आप छोटा बनाते हो, तो कम भी हो सकती है, बड़ा बना रहे हो, तो ज्यादा भी हो सकती है, इस तरह से ग्लू को हम नीचे तक ले लेंगे थोड़ा सा, ताकि नीचे से बिचे पक जाए और चॉकलेट बिचे पक जाए इस पर, थोड़ा पेशनस ली करेंगे, थोड़ा ध्यान से कीजेगा, यहीं आपको गरम ग्लू लगना जाए, देखिए, आठ हिस पर लग गई है, यह थोड़ी स्पेस और दिख रही है, हम एक और लगा देंगे, फिनिशिंग के लिए, और कॉर्णर पर भी लगा देंगे, इस तरह से, थोड़ा सा सुखने का हम वेट करेंगे, देखिए, हमारा यह चिपक्क्य रेडी हो गया है, अब इस पर हम, यह जो कॉइन चॉकलेट है, वो हम लगा देंगे, सेंटर पर, यह आप बर्डेज में गिफ्ट दे सकते हो, 15-20 रुपीज के आसवास बच्चों को चॉकलेट द देना है, तो कुछ इनोविटिव तरीके से हम बना के, अच्छा लगता है बच्चों कुछ फैंसी दिया हुआ, देखिए, यह इस तरह से चॉकलेट लग गई, यह हमारा रेडी हो गया, चॉकलेट टाकोज, कुछ अलगतर है की कोशी शेमिहारी बनाने की, चॉकलेट की र जोँ है थैंसी, ते तरह गईंसी देनी पच्तित वा टोट्वारी की, फैंसी देनी की ऐओ पभा यह से चीकी दिवारी दिवता में जोजळिवकलेट लगते हैं थी चॉकलेट जाए है क्ढ विचलेट की अजयए है बने हैं मुदाईड दो भकलेशा अज़ भीवाज़ से